Hello aspirants, welcome to Aspirant Dream Civil Services. How you all are doing? Today I am going to provide you test series for UPSSC PET exam which is going to be held on 24th August. 24 अगस्त को जो UPSSC का एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए मैं आपको टॉप मोस्ट प्रिडिक्टेड क्वेश्चंस आज प्रोवाइड करूंगी और ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम के लिए। अगर आप यहाँ से ये सारे क्वेश्चंस पढ़ लेंगे तो आपके एग्ज़ाम में 10 से 15 क्वेश्चन पक्के हैं कि यहाँ से आएंगे ही आएंगे। तो आप इस क्वेश्चंस को अच्छे से देख लीजिए और अटेम्प्ट करिए और देखिए आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हो रहे हैं और इसको एग्जाम से पहले ज़रूर देख के जाइए। And also share this video with your friends who are going to give this exam of UPSSC, तो उनके साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प मिल सके। मैंने इस वीडियो में आपको उत्तर प्रदेश का जनरल नॉलेज प्रोवाइड किया, जीके एंड करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड किए हैं जो कि एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की test series. And for PDF of this test series you can join our Telegram channel, Aspirant Dream Civil Services channel है टेलीग्राम पर, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहीं पर आपको इसका PDF provide कर दिया जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। Deoband movement in United Provinces started in which year? Uttar Pradesh में देवबंद आंदोलन संयुक्त प्रांत वर्ष में कब शुरू हुआ था? A 1900 AD, B 1888 AD, C 1885 AD and D 1866 AD. So try to give your answer. Answer is 1866. 1866 में देवबंद मूवमेंट जो है वो यूनाइटेड प्रोविंसेस में स्टार्ट किया गया था with the establishment of Darul Uloom. तो दारुल उलूम की स्थापना की गई थी किसके द्वारा? मौलाना हुसैन अहमद के द्वारा, जिसके साथ कि ये आंदोलन जो है वहां पर स्टार्ट हुआ था। Question number 2, archaeological finds from Alamgirpur in Ghaziabad district reflected which culture? Ghaziabad जिले के आलमगीरपुर से प्राप्त पुरातात्विक खोजों से पता चलता है। A Harappan culture, B Vedic culture, C Mauryan culture and D Gupta period culture. So try to give your answer. Answer is A Harappa culture. So जो आर्कियोलॉजिकल मटेरियल्स हैं ये आलमगीर मेरठ डिस्ट्रिक्ट में पाए गए थे, जिससे कि इम्प्रिंट्स मिले थे हड़प्पन सिविलाइजेशन के, और ये एक्सकेवेट किए गए थे 1958 में, 1958 में by Yagya Dutt Sharma. One important fact is it is located on the bank of Hindon river. Question number 3 is Begum Samru built a very famous church at which place? Begum Samru ने एक प्रसिद्ध गिरजाघर का निर्माण कहाँ किया था? A Sardhana, B Nainital, C Kanpur, D Mount Abu. So try to attempt this question.
Answer is A Sardhana. So Begum Sabru जो हैं उन्होंने फेमस चर्च जो बनवाई थी इन सरधाना नियर मेरठ डिस्ट्रिक्ट, और उनके जो हस्बैंड है उन्होंने वॉल्टर रेनहार्ड सोम्बर भी बनवाया था, which has provided military services to many princely states. Question number fourth is which of the following is not correctly match. निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? A Josh Malihabad, B Raghupati Sahay Firaq Kanpur, C Jigar Moradabad and D Chakshbakhsh Lucknow. So try to attempt this question, not correct बताना है। Answer is B. So B जो है रघुपति सहाय फिराक, ये गोरखपुर में है, तो ये गलत है, यहाँ कानपुर की जगह गोरखपुर आ जाएगा। And others are correctly match. Josh Malihabad में है, जिगर मुरादाबाद एंड चक्शबस्त जो है वो लखनऊ में है। Which of the following pair is not correctly match. निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? A Vindhyachal Mirzapur, B Devsari Barabanki, C Hastinapur Meerut and D Shringarpur Faizabad. So try to attempt this question, not correct बताना है। Answer is D. तो यहाँ पर फैजाबाद की जगह आ जाएगा कौशाम्बी, तो ये कौशाम्बी में है। विंध्याचल जो है वो मिर्जापुर में है, Dev Sharif is in Barabanki and Hastinapur is in Meerut and Shringarpur जो है वो कौशाम्बी डिस्ट्रिक्ट में है। Question number 6 is the famous Bharat Mata temple is located at A Varanasi, B Lucknow, C Allahabad, D Kanpur. प्रसिद्ध भारत माता मंदिर कहाँ स्थित है? So try to attempt this question. Answer is A Varanasi. जो भारत माता टेम्पल है वो काशी विद्यापीठ वाराणसी में है और इसकी फाउंडेशन जो है वो महात्मा गांधी जी ने की थी and it was constructed by Babu Shiv Prasad Gupta. Question number 7 is match the following. आपको करेक्ट मैच बताना है इसमें से। A Fatehpur Sikri Akbar, B Jaunpur city Firoz Shah Tughlaq, C Agra city Sikandar Lodi and D Jama Masjid Badaun Iltutmish. So try to attempt this question. Answer is A. All match are correct. Fatehpur Sikri Akbar ने बनवाया है, Jaunpur city Firoz Shah Tughlaq, Agra city by Sikandar Lodi and Jama Masjid Badaun by Iltutmish. Question number 8 is match the years with the name Uttar Pradesh has been given from time to time and find the correct code. समय समय पर दिए गए उत्तर प्रदेश के नाम से वर्षों का मिलान कीजिए। Options are A North Western Provinces 1877, B United Provinces of Agra and Awadh 1836, third is United Provinces 1950 and D is Uttar Pradesh 1937. So try to attempt this question.
Answer is B option. So इसमें जो नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंसेस है ये 1836 में आया था और United Provinces of Agra and Awadh came in 1877 and United Provinces 1937 and Uttar Pradesh name is given in 1950s. Question number 9, who among the following was not the Chief Minister of Uttar Pradesh? निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं थे? A Govind Ballabh Pant, B Krishna Chandra Pant, C Narayan Dutt Tiwari and D Hemvati Nandan Bahuguna. Try to attempt this question. Answer is B Krishna Chandra Pant and others are the Chief Minister of Uttar Pradesh. Krishna Chandra Pant जो है वो उत्तर प्रदेश के CM नहीं रहे हैं। Question number 10 is total number of member of Uttar Pradesh Legislative Council is A 105, B 100, C 95 and D 90. So try to attempt this question. Uttar Pradesh Vidhan Parishad के सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी। आंसर is B 100। ये तो विधान परिषद के सदस्य हैं और उत्तर प्रदेश असेंबली जो है उसमें 403 इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं। Question number 11, match list 1 with list 2. In list 1 urban और rural name is given and in second local self government is given. A Jhansi Municipal Corporation, B Machhli Shahar Notified Area Council, C Tundla Nagar Palika Parishad and D Saifai Kshetra Panchayat. Try to attempt this question. Correct match कीजिए। Answer is A. So Jhansi जो है उसमें म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है, जो मछली शहर में नोटिफाइड एरिया काउंसिल है और टुंडला में नगर पालिका परिषद है और सफाई में क्षेत्र पंचायत है। So all the match are correct here. Question number 12 is presently number of district and division in the Uttar Pradesh is. वर्तमान में उत्तर प्रदेश में जिलों और संभागों की संख्या क्या है? A 71 district and 10 division, B 72 district and 18 division, C 75 district and 10 division and D 75 district and 18 division. So try to attempt this question. Answer is D 75 district है उत्तर प्रदेश में और 18 डिवीजन है। Question number 13, match list with list 2 and select the correct answer. Correct code बताना है। District is given in first list and second में हेडक्वार्टर्स के नाम दिए हैं। A Jalaun Akbarpur Mati, B Kanpur Dehat Urai and C Sant Ravidas Nagar Padrauna and D Kushinagar Bhadohi. So try to attempt this question.
Correct answer is B. तो इसमें जो जलाऊं है ये उरई में है इसका हेडक्वार्टर, एंड कानपुर देहात का हेडक्वार्टर अकबरपुर मती में है, संत रविदास नगर का हेडक्वार्टर भदोही में है एंड खुशीनगर का हेडक्वार्टर पदरौना में है। सो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हेडक्वार्टर पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है ये बहुत ज़्यादा। Question number 14 is based on the current affair question है इसमें यूपी का, तो ये भी आ सकता है question. According to the Uttar Pradesh budget 2021-22 total expenditure for 2021-22 is estimated to be rupee 5,50,271 crore and annual increase over the 2019-20 expenditure is how much percent? So options हैं A 5%, B 10%, C 15% and D 20%. Try to attempt this question. Answer is D 20%. Total expenditure जो है 2021 के लिए वो एस्टिमेटेड है 5,50,271 करोड़ और इसमें 20% एनुअल इंक्रीज हुआ है ओवर the 2019-20 expenditure के। Question number 15 is according to the Uttar Pradesh budget 2021-22 what is the targeted fiscal deficit? Uttar Pradesh budget 2021-22 के अनुसार राजकोषीय घाटे का लक्ष्य क्या है? A 2.17% of GSDP, B 3.17% of GSDP and C 4.17% of GSDP and D 5.1% of GSDP. So try to attempt this question, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है करंट अफेयर्स का। Answer is C 4.17% of GSDP. Question number 16 is which of the following statement is are not correct regarding Atmanirbhar Krishak Samvay Vikas Yojana? निम्नलिखित में से आत्मनिर्भर कृषक समन्वय विकास योजना के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? A new scheme will be introduced to achieve doubling of farmers income by 2022. B option is it will focus on identification of more productive crops in each agri-climate zone, promote new technology and investment to improve the productivity and developing the market for distribution. C is rupee 1000 crore has been allocated for this scheme. And D all of the above. So try to attempt this question, not correct बताना है। Answer is C, 1000 crore rupees allocated for this scheme is incorrect because इस स्कीम में जो है वो 100 करोड़ रुपीस एलोकेट किए जाएंगे। And other statements are correct. ये स्कीम जो है वो इंट्रोड्यूस की गई है to achieve the doubling of farmer income by 2022 और इसका फोकस जो है वो आइडेंटिफिकेशन करना है मोर प्रोडक्टिव क्रॉप्स की in each agri climate zone and also to promote the new technology.
Question number 17 is Uttar Pradesh State Industrial Development Corporation is headquartered at. Uttar Pradesh राज्य औद्योगिक विकास निगम का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? A Gorakhpur, B Lucknow, C Kanpur, D Ghaziabad. So try to attempt this question, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Answer is C Kanpur. So जो कॉरपोरेशन होती है वो उसका हेड ऑफिस कानपुर में है और उत्तर प्रदेश के अंदर 21 रीजनल ऑफिसेज हैं across different major cities of the state, और एक जो है वो लखनऊ में भी है। जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं वो हेड होते हैं UPSIDC के, और इस टाइम पे श्री राजेश कुमार जो हैं वो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं इस कॉरपोरेशन के। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Question number 18 is as per 2011 census what is the literacy rate of Uttar Pradesh? A 66.68%, B 67.72% and C 69.90% and D 71.30%. So try to attempt this question. Answer is B 67.72% जो है वो जनगणना के अनुसार साक्षरता दर है उत्तर प्रदेश का। Question number 19, Prime Minister Narendra Modi is virtually inaugurated the year-long sanitary celebration of Chaura Chauri incident on 4th February 2021 in which district of Uttar Pradesh? Options are A. Kanpur, B. Lucknow, C. Gorakhpur and D. Ghaziabad. So try to attempt this question. This is also important question for current affair. Answer is C. Gorakhpur. So February 2021 में PM of India ने इनॉग्रेट किया है sanitary celebration of the Chaura Chauri incident of Gorakhpur, Uttar Pradesh on 4th February 2021 by video conferencing. Day जो है मार्क करता है कि 100 साल हो गए चौरा चौरी इंसिडेंट को, which is a landmark event in the country's fight for the independence of India. Question number 20 is rupee 186 crore Rudraksh Convention Centre, a symbol of India Japan relation, will be inaugurated in which city of Uttar Pradesh? Bharat Japan संबंधों के प्रतीक 186 करोड़ रुपए के रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया जाएगा? A Lucknow, B Varanasi, C Greater Noida, D Gorakhpur. So try to attempt this question. Answer is B Varanasi. So जो PM of India है मिस्टर नरेंद्र मोदी, उन्होंने इनोग्रेट किया है International Cooperation and Convention Centre that is Rudraksh in Varanasi, जो कि कंस्ट्रक्टेड किया गया है with the Japanese assistance.
Question number 21, India's first specialized hydrotherapy treatment center for the elephant in which city? A. Gorakhpur, B. Sonbhadra, C. Pilibhit and D. Mathura. So try to attempt this question. हाथियों के लिए भारत का पहला विशेषीकृत हाइड्रोथेरेपी उपचार केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? Answer is D Mathura. So India ने अपना first specialised hydrotherapy treatment centre, water clinic भी जिसको बोलते हैं, एलिफेंट्स के लिए प्रोवाइड किया गया है इन मथुरा में। और this is for the elephant who are suffering from the arthritis, that is joint pain जिनको है एंड फुट एलिमेंट्स हैं। और ये कहाँ पर किया गया? On the bank of Yamuna river in Mathura. Question number 22, Union Minister of State for Power and New and Renewable Energy R.K. Singh has launched the Gram Ujala program in which district of Uttar Pradesh on 24th March 2021? केंद्रीय बिजली और नवीन और नवीनीकरण ऊर्जा राज्य मंत्री R.K. Singh ने 24 मार्च 2021 को उत्तर प्रदेश के किस जिले में ग्राम उजाला कार्यक्रम शुरू किया है? ऑप्शंस देखते हैं, A Lalitpur, B Barabanki, C Ghaziabad and D Varanasi. So this is also important question, try to attempt this question. Answer is D Varanasi. So Varanasi में मिस्टर R.K. Singh ने ये लॉन्च किया है कन्वर्जेंस एनर्जी सर्विसेज लिमिटेड, जिसको CESL भी बोलते हैं, अंडर ग्राम उजाला स्कीम, जिसका क्या मेन एम है? टू सीक और to distribute the LED bulbs provide किए जाएंगे at a cost of ₹10 per bulb in the rural areas of Varanasi. Question number 23, which state government has announced on 26 March 2021 to start an affordable rental housing scheme for students, urban migrants and poor people living in the cities? तो किस राज्य सरकार ने 26 मार्च 2021 को किफ़ायती रेंटल हाउसिंग स्कीम छात्रों और शहरी प्रवासियों और शहरों में रहने वाले गरीब लोगों को शुरू करने की घोषणा की है? A Bihar, B Haryana, C Madhya Pradesh and D Uttar Pradesh. So try to attempt this question. Answer is D Uttar Pradesh. So Uttar Pradesh government ने अनाउंस किया 26 मार्च 2021 को कि वो affordable renting housing scheme provide करेगी स्टूडेंट्स को, अर्बन माइग्रेंट्स को और जो पुअर पीपल हैं रह रहे हैं living in the cities. Question number 24, recently in news Arjun Sahayak irrigation project is an irrigation project of worth ₹2600 crore and it is on which river? हाल ही में खबरों में अर्जुन सहायक सिंचाई परियोजना 2600 करोड़ रुपए की एक सिंचाई परियोजना है, वो किस नदी पर स्थापित है? A Dhasan, B Saryu, C Gomti and D Rapti. So try to attempt this question.
Answer is A Dhasan river. So Arjun Sahayak project क्या है? ये एक इरिगेशन प्रोजेक्ट है। वर्थ क्या है इसकी? 2600 करोड़। वर्थ भी पूछ सकते हैं। और ये बिल्ड किया गया है रिवर धसान के ऊपर। और ये प्रोजेक्ट जो है वो इरिगेशन फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा अराउंड 1.5 लाख फार्मर्स को across 168 villages of Banda, Mahoba and Hamirpur district of Uttar Pradesh. तो दोनों डिस्ट्रिक्ट के नाम याद रखने हैं, महोबा एंड हमीरपुर में। और कितने फार्मर्स को प्रोवाइड करेगा? 1.5 लाख फार्मर्स को। और प्रोजेक्ट का वर्थ कितना है? 2600 करोड़ है। Question number 25, which of the following countries not participated in international Ramayan festival? निम्नलिखित में से कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय रामायण उत्सव में भाग नहीं लेता है? A Thailand, B Sri Lanka, C Bangladesh and D China. So try to attempt this question. Answer is D China. Question number 26 is Mission Vriksharopan 2020 under Van Mahotsav program was launched by CM Shri Yogi Adityanath on which date? Options are A 5th July 2020, B 8th November 2020, C 10th August 2020 and D 15th October 2020. So try to attempt this question. Answer is A 5th July 2020. तो ये मिशन इसलिए इंपॉर्टेंट है because ये सीएम श्री योगी आदित्यनाथ जी ने स्टार्ट किया है। इसमें क्या किया जाएगा? प्लांटिंग की जाएगी 26.75 करोड़ सैपलिंग्स की of 201 type in a single day under this mission. Question number 27, India's first university for transgender community will be opened in which district of Uttar Pradesh? Transgender समुदाय के लिए भारत का पहला विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के किस जिले में खोला जाएगा? A Lalitpur, B Barabanki, C Ghaziabad and D Kushinagar. So try to attempt this question. Answer is D Kushinagar. So India की first university for transgender community UP में कुशीनगर में स्टार्ट की जाएगी। Question number 28, which of the following statement is are not correct regarding Uttar Pradesh electronic manufacturing policy? A. On 19th August 2020, Uttar Pradesh government launched electronics manufacturing policy. B. It aimed to bring 40,000 rupees crore of investment in 5 years. C. Policy aimed to make Uttar Pradesh a global electronic hub. And D. None of the above. So try to attempt this question.
Answer is D, none of the above. So all the statements are correct. इसमें क्या किया गया? It is a bid to support Prime Minister Narendra Modi vision of achieving zero import of electronic goods. Uttar Pradesh government ने अनाउंस किया कि इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी 2020 में आई थी। इसका मेन एम था कि इसमें इनवाइट किया जाएगा इन्वेस्टमेंट जो है 40,000 करोड़ रुपीस का in next 5 year to generate 4 lakh direct employment under this scheme. Question number 29, which state government has ordered the removal of all roadside religious structures? किस राज्य सरकार ने सड़क किनारे सभी धार्मिक संरचनाओं को हटाने का आदेश दिया है? A Rajasthan, B Bihar, C Haryana and D Uttar Pradesh. So try to attempt this question. Answer is D Uttar Pradesh. So Uttar Pradesh government ने 11 मार्च 2021 को ऑर्डर किया है कि removal of all religious structures on the public road should be done. और ऑफिशियल प्रेस रिलीज हुआ था फ्रॉम the home department कि कोई भी स्ट्रक्चर या कंस्ट्रक्शन नहीं की जाएगी related with religious nature should not be allowed on public road, street, pavement by the road side. Question number 30, the first state of India which present paperless budget in 2021-22. Bharat का पहला राज्य जो कागज रहित बजट पेश करता है। A Kerala, B Haryana, C Karnataka and D none of the above. So try to attempt this question. Answer is D, none of the above. So इसमें उत्तर प्रदेश जो है it is the first state of India which present paperless budget of 2021 and one important thing is this is the fifth budget of this government in the state. Question number 31 देखते हैं, मैच the following. List 1 को लिस्ट 2 के साथ मैच करना है और करेक्ट आंसर बताना है। A brassware Moradabad, B match box Bareilly, C sports good Meerut and D wood carving Saharanpur. So try to attempt this question. Answer is A, all are correct match. Moradabad is famous for brassware, Bareilly match box के लिए और मेरठ स्पोर्ट्स गुड के लिए फेमस है और सहारनपुर वुड कार्विंग के लिए फेमस है। Question number 32, according to census 2011, what is the child sex ratio of Uttar Pradesh? A 912, B 902, C 908 and D 828. So try to attempt this question. Answer is B 902. Question number 33, which state tableau has been adjudged the best in Republic Day Parade of 2021? गणतंत्र दिवस परेड 2021 में किस राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ घोषित किया गया है? A Orissa, B Assam, C Uttar Pradesh and D Bihar. So try to attempt this question.
Answer is C, Uttar Pradesh. So Uttar Pradesh जो टैब्लू है उसमें डिपिक्ट किया गया था राम टेम्पल को at this year of Republic Day parade in New Delhi, and this is adjudged as the best and awarded by the Union Minister Kiren Rijiju. Question number 34. Uttar Pradesh State Law Commission has recommended in its draft that forced conversion in the state may attract a jail term of how many years? A 1 year, B 3 years, C 5 years and D 7 years. So try to attempt this question. Answer is D 7 year. So UP State Law Commission ने recommend किया है 7 year of jail term for the forced conversion. Question number 35. Which of the following statement is are not correct regarding Uttar Pradesh Groundwater Act of 2020? A. Groundwater Act makes the registration mandatory for installing submersible pumps. B. A person caught polluting the groundwater level at the first time will be punished from 6 months to 1 year with a penalty ranging from 2 to 5 lakhs. And C is a person caught for the third time will face punishment from 5 to 7 years and will have to pay penalty amounting to 10 to 20 lakh. And D is none of the above. So try to attempt this question. Uttar Pradesh भूजल अधिनियम 2020 के लिए कौन सा कथन सही नहीं है? Answer is D, none of the above. So all statements are correct regarding this scheme as it is. आप इसको यहाँ से लर्न कर सकते हैं। Question number 36. What is the name of the application developed by NAHI to monitor plantation along the national highway? राष्ट्रीय राज्य मार्गों पर वृक्ष आरोपण करने की निगरानी के लिए नाही द्वारा विकसित एप्लीकेशन का क्या नाम है? A green path, B Harit Path, C green corridor and D red corridor. So try to attempt this question. Answer is B Harit Path. So Union Minister of Road Transport and Highway Mister Nitin Gadkari ने लॉन्च किया है एप्लीकेशन जिसका नाम है Harit Path and it is developed by the National Highway Authority of India. और ये क्या मॉनिटर करेगी? लोकेशन, मेंटेनेंस एक्टिविटीज और performance of all its plantation projects related with national highway. Question number 37. Which union ministry announced that parole and furlough is not an absolute right of prisoner? किस केंद्रीय मंत्रालय ने घोषणा की है कि पेरोल और फरलो कैदियों का पूर्ण अधिकार नहीं है? A Ministry of Defence, B Ministry of External Affair, C Ministry of Parliamentary Affair and D Ministry of Home Affair. So try to attempt this question.
Answer is D. So it is announced by Ministry of Home Affairs and it announced that release of prisoners on the parole and furlough is not an absolute right and it should be on the basis of well-defined norms of eligibility. It also directed the state that those are involved in terrorism and heinous crime should not be allowed to go out of the jails. Question number 38. The food price index which was seen in the news recently is released by which organization? खाद्य मूल्य सूचांक जो हाल ही में खबरों में रहा है किसके द्वारा जारी किया गया है? A World Bank, B World Trade Organization, C is United Nation Conference on Trade and Development and D is Food and Agriculture Organization. So try to attempt this question. Answer is D, Food and Agriculture Organization. So जो food price index होता है ये रिसेंटली अभी न्यूज़ में था। It is release by the Food and Agriculture Organization और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? रोम, इटली में है। Question number 39, who is the winner of 2021 International Booker Prize? Options are A Douglas Todd, B Jokha Alharthi, C Marilyn Booth and D David Diop. So try to attempt this question. Answer is D, David Diop. Question number 40, Carbis Bay Declaration is associated with which summit or conference? A SCO, B ASEAN, C G20 and D G7. So try to attempt this question. Answer is D G7. So Carbis Bay Declaration जो है ये समिट और कॉन्फ्रेंस हुई थी after the G7 summit of 2021 जो कि ऑर्गेनाइज की गई थी in the UK Cornwall city. तो ये सिटी का नाम भी आपको याद रखना है। Question number 41, in which city historic summit between US President Joe Biden and Russian President Vladimir Putin took place? Options are A Los Angeles, B Moscow, C Geneva and D Washington. So try to attempt this question. Answer is C Geneva, Switzerland. और ये कब हुई थी? 16 जून 2021 को हुई थी। क्वेश्चन नंबर 42 देखते हैं। Which country has launched the satellite name Hi C2, Yang Wang 1 and TKSY01 TJ? Options are A Japan, B China, C USA and D India. So try to attempt this question.
Answer is B, China. Question number 43, Tokyo Olympic 2020 weightlifter Mirabai Chanu wins the silver medal in women's which category? A 79 kg, B 69 kg and C 59 kg and D 49 kg. So try to attempt this question, ये भी important है question. Answer is D 49 kg. Question number 44, which Indian wrestler is represent in Tokyo Olympic 2020 men's 65 kg category? Options are A. Ravi Kumar Dahiya, B. Deepak Punia, C. Bajrang Punia and D. None of the above. So try to attempt this question. Answer is C. Bajrang Punia. So Tokyo Olympic में बजरंग पुनिया जो है उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है इन मेंस 65 kg wrestling में। और बजरंग पुनिया जो है he redeemed his campaign as he earned India 6th medal of the Tokyo Olympic 2020 and he cleared the victory of 8-0 in the bronze medal bout. Question number 45, where is the headquarter of International Olympic Committee located? A. Lausanne, Switzerland, B. Paris, France, C. Athens, Greece and D. Los Angeles, United States. So try to attempt this question. Headquarter भी आ सकता है. Answer is A. Lausanne, Switzerland. Question number 46, which of the following place is known for Imdad Khani Gharana of Sitar and Surbahar music? Sitar और सुबहार संगीत के इमदाद खानी घराने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा स्थान जाना जाता है? A Agra, B Varanasi, C Lucknow and D Etawah. So try to attempt this question. Answer is D Etawah. So Etawah gharana जो है वो North Indian school of sitar and surbahar music के लिए जाना जाता है and it is named after a small town which is close to Agra, जहाँ पर इमदाद खान जो हैं वो रहते थे। And it is also known as the Imdad Khani Gharana in the honour of its founder Mister Imdad Khan. Question number 47, Dudhwa National Park is situated in which district of Uttar Pradesh? Options are A. Lalitpur, B. Lakhimpur Kheri, C. Pilibhit and D. Sonbhadra. So try to attempt this question. Answer is B. Lakhimpur and Kheri district. So Dudhwa National Park जो है उसको दुधवा टाइगर रिजर्व भी है ये, and it is the area of Lakhimpur and Kheri district of Uttar Pradesh में है ये, which is lying adjacent to the Indo Pakistan border, जो कि दोनों को पास लेकर आता है with the most incredible sanctuaries of the area Kishanpur and Katihar Ghat wild life sanctuary, which is represent the excellent natural forest area there.
Question number 48, match list with list 2 and select the correct answer given below. A column में आपको डिस्ट्रिक्ट के नाम दिए और बी में मिनरल्स दिए हैं, सो मैच करना है आपको। A Sonbhadra silica sand, B Prayagraj limestone, C Mirzapur copper and D Lalitpur non plastic fire clay. So try to attempt this question. Answer is B. So Sonbhadra district में कौन सा मिनरल मिलता है? लाइमस्टोन। प्रयागराज में सिलिका सैंड एंड मिर्जापुर में non plastic fire clay and Lalitpur is famous for copper. Question number 49, limited reserve of uranium have been found in which district of Uttar Pradesh? Uranium के सीमित भंडार उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं? A Lalitpur, B Sonbhadra, C Varanasi and D Hamirpur. So try to attempt this question. Answer is A Lalitpur. Question number 50, in which region of the Uttar Pradesh soybean is mainly grown? A Vindhya region, B central region, C eastern region and D Bundelkhand region. So Uttar Pradesh के किस क्षेत्र में सोयाबीन मुख्य रूप में उगाया जाता है? Try to attempt this question. Answer is D Bundelkhand region. So friends, this is all about today's important question. आप बताइएगा कि आपको क्वेश्चन कैसे लगे। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से 10 से 15 क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर आएंगे। एज एग्जाम में अभी 4 डेज बचे हैं, तो आपने अगर पढ़ लिया तो आप ये रिवीजन कर लीजिए इन क्वेश्चन से। अगर आपने कुछ नहीं भी रिवाइज किया है, अगर आप मेरे वीडियो से क्वेश्चन भी करके चले जाएंगे तो आपका उत्तर प्रदेश जीके और करंट अफेयर से कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं छूटेगा। फ्रेंड्स, कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हो रहे हैं और आपको ये क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं। अगर आपका अच्छा रिस्पॉन्स आया तो मैं आपको 3-4 दिन में और ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगी जो कि एग्जाम के लिए बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और वहीं से क्वेश्चन आएंगे। तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको और क्वेश्चन चाहिए इस तरह के। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए because exam में कम टाइम है, तो आपके फ्रेंड जो एग्जाम दे रहे हैं उनको अच्छे से उनका एग्जाम प्रिपेयर हो जाए। यहाँ से क्वेश्चन उनको एग्जाम में ज़रूर मिलेंगे, आपको भी मिलेंगे, तो आपकी प्रिपरेशन और आपके एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी। तो इसलिए आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। So thanks for watching this video. मिलते हैं न्यू क्वेश्चंस के साथ। जय हिंद।